Good morning students, how are you? Hope so आप सेफ होंगे, पढ़ाई भी कर रहे होंगे। लास्ट क्लास में हमने LETTER 1 पत्र 1 किया था, जो मित्र को जन्मदिन पर बुलाने के लिए निमंत्रण पत्र था। अब हम लास्ट टॉपिक हमारा कंपोजिशन का पत्र 2 कर रहे हैं, गंदगी की समस्या के बारे में सरपंच को या नगर सेवक को पत्र लिखिए। गांव में रहते हैं वो लोग सरपंच को, बट हम आदिपुर, गांधीधाम, अंजार इस पास हैं तो नगर सेवक को हमको पत्र लिखना है। ऑफिशियल LETTER है इसलिए इसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे, जिस टाइप से मैंने लिखा है उसी तरह से आपको भी लिखना है। हाँ, सफाई के हिसाब से आप एक दो सेंटेंस अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रेक्षक एड्रेस लिखना है पहले, आदिपुर के नगरजन। अगर आप आदिपुर में रह रहे हैं तो वहाँ, अगर गांधीधाम में रह रहे हैं तो वहाँ, इस तरह से आपको आदिपुर के नगरजन, वार्ड कौन सा है, थ्री बी, आदिपुर कच्छ, और तारीख, जिस तारीख पर आपको ये LETTER लिखा जा रहा है उस वो वाली तारीख आपको इसमें डालनी है। प्रेषक मीन्स लिखने वाला कि कौन इसको लिख रहा है LETTER, तो यहाँ पर हेडिंग आपको सेम रखनी है कि कौन लिख रहा है ये LETTER। उसके बाद किसको लिख रहे हैं हम ये LETTER, तो ये LETTER हम लिख रहे हैं प्रति अध्यक्ष जी, मान्यवर अध्यक्ष जी। किसके अध्यक्ष? आदिपुर नगर पालिका, म्यूनिसिपैलिटी के जो हेड हैं या म्यूनिसिपैलिटी के चेयरमैन पर्सन हैं मेन, उनको हम ये LETTER लिख रहे हैं, आदिपुर नगर पालिका, आदिपुर कच्छ। और विषय, क्योंकि ऑफिशियल LETTER है, जैसे हम लीव एप्लीकेशन लिखते हैं, पहले लिखी थी हमने कि 2 दिन की छुट्टी के लिए चाहिए या, अ, बाहर जाने की अनुमति चाहिए, तो वैसे ये विषय है मोहल्ले की गंदगी दूर करने के लिए, कि आप जहाँ रह रहे हैं उधर मोहल्ले में, सोसाइटी में गंदगी है, उसको दूर करने के लिए आपको ये LETTER लिखना है। श्रीमान जी, यानी हम उसको संबोधित कर रहे हैं, वैसे हम प्रिय मित्र, आदरणीय पिताजी ऐसे लिखते थे, बट यहाँ ऑफिशियल है तो हम उसको श्रीमान जी करके ही संबोधित करेंगे। आपसे निवेदन है कि हमारे मोहल्ले वार्ड थ्री बी में कचरे की बड़ी समस्या है। जो भी वार्ड आपको लिखना है, वार्ड थ्री बी है, फाइव बी है, ट्वेल्व बी है या कोई सोसाइटी है उधर, तो वो लिख सकते हैं। यहाँ कूड़ेदान नहीं होने से लोग कचरा कहीं भी फेंक देते हैं, जिससे मक्खी मच्छर भी होते हैं और बीमारियां फैलती हैं। ये हमने स्वच्छता के लेसन में पढ़ा है कि लोग कचरा कहीं भी फेंकते थे, जिससे मक्खी मच्छर उड़ते थे, गंदगी फैलती थी, बीमारियां फैलती थी। तो उस हिसाब से हमने यहाँ पर भी ऐड किया है। तो उससे आपसे क्या निवेदन है, रिक्वेस्ट कर रहे हैं हम, निवेदन यानी रिक्वेस्ट कि हर सोसाइटी में, कि जहाँ हम रह रहे हैं आदिपुर में, वहाँ हर सोसाइटी में कूड़ेदान रखवाएं। कूड़ेदान यानी कूड़ा डालने का पात्र, डस्टबिन, और सफाई का प्रबंध करें, सफाई का इंतज़ाम करें। जैसे गाड़ी रोज आए लेने, जो कचरा आती है डोर टू डोर गार्बेज की गाड़ी, और सफाई कर्मचारी आए वो साफ़ रखें। तो आपसे निवेदन है, आपसे रिक्वेस्ट है कि सोसाइटी में कूड़ेदान रखवाएं, स्वच्छता का प्रबंध करें और जिससे लोग स्वच्छ रहें, स्वस्थ रहें। स्वच्छ रहेंगे, साफ रहेंगे तो ही स्वस्थ रहेंगे ना। अगर आसपास स्वच्छता ही नहीं होगी तो ही लोग स्वस्थ नहीं रह पाएंगे, क्योंकि गंदगी बहुत सारे रोगों की जड़ है। हमने ये पढ़ा है लेसन में कि किस तरह से गंदगी से वहाँ पर रोग होते थे। तो इसलिए उन्होंने रिक्वेस्ट की कि हमारे मोहल्ले में जब गंदगी है, कचरा फेंकता है, कहीं भी पड़ा रहता है, उड़ता है, मक्खी मच्छर फैलते हैं, गंदगी फैलती, बीमारियां फैलती हैं, लोग बीमार हो जाते हैं। तो इसलिए आप सफाई करवाएं जिससे हम सब जगह स्वच्छता रहे और स्वच्छता ही रहेगी तभी हम स्वस्थ भी रहेंगे। भवदीय, भवदीय मीन्स जो लिख रहे हैं, कौन लिख रहे हैं, हमने आगे लिखा था, नगरवासी लिख रहे हैं, वार्ड थ्री बी के आदिपुर। अगर जो आपने एड्रेस में आगे लिखा है, वार्ड अगर थ्री बी लिखा है तो थ्री बी, जो एरिया आपने मेंशन किया है वो आपको एरिया वापस से मेंशन करना है। इतना ही है, छोटा ही LETTER है, ऑफिशियल LETTER है, इसलिए आपने आपको पॉइंट टू पॉइंट बातें लिखनी है, इसमें अननेसेसरी आपको कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको एरिया मेंशन करना है और क्या समस्या है वो वहाँ पर मेंशन करनी है, ठीक है। आप ऐसा कैसा ही पीडीएफ में से देख के अपने नोटबुक में लिखिएगा और फिर लर्न भी करिएगा। होप सो आपको ये समझ में आया होगा। ऑलमोस्ट अब हमारा कोर्स ख़त्म हो गया है। अब हम नेक्स्ट क्लास से रिवीजन शुरू करेंगे। जो भी डाउट क्लियर सेशन भी रखूँगी, जो आपको डाउट है तो आप उसमें से क्लियर कर सकते हैं। Okay, thank you, have a nice day, stay safe.